Hi friends, काफी सारे नए YouTube creator की ये शिकायत रहती है कि YouTube के द्वारा उनकी जो अर्निंग है वो काट ली जाती है। वो यही बोलते हैं कि लगातार हर महीने हमारी अर्निंग है वो कट रही है, YouTube के द्वारा काटी जा रही है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताऊंगा कि आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है कि YouTube के द्वारा ये अर्निंग क्यों काटी जा रही है और लगातार जो अर्निंग कट रही है उससे अपन कैसे बच सकते हैं या उसका बचाव अपन कैसे कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं GyankunjGroup YouTube channel. तो चलिए जान लेते हैं आखिरकार ऐसा क्यों होता है, हमारी अर्निंग है वो क्यों कटती है। देखिए फ्रेंड्स, YouTube ये बोलता है कि YouTube के द्वारा आपकी कोई भी अर्निंग है वो नहीं काटी जाती है। देखिए यहाँ आपको मैं रीजन बताऊंगा, जो YouTube बोलता है वो आपको रीजन बताऊंगा, फिर वीडियो के लास्ट में मैं आपको मेरी राय भी बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है। देखिए फ्रेंड्स, YouTube ये बोलता है कि कोई विज्ञापनदाता या कोई एडवर्टाइजर हमें विज्ञापन दिया या एड्स दिखाने के लिए हमें कुछ पैसे दे दिए पहले, लेकिन बाद में उसने सारा जो पैसा है वो हमें नहीं दिया या भुगतान नहीं किया, और भुगतान नहीं होने के कारण या बिल पेमेंट नहीं होने के कारण हमने आपकी जो अर्निंग है वो काट ली। कारण यह है कि उस विज्ञापनदाता के हमने एड्स आपकी वीडियो पे दिखा दिए, इसलिए अर्निंग तो आपकी हो गई, लेकिन उस अर्निंग का हमें पैसा नहीं मिला तो हम आपको कहां से दे। एक तो ये कारण यूट्यूब है वो बताता है। लेकिन अब ये कहेंगे यूट्यूब क्रिएटर, सर इसमें हमारी कहाँ गलती है? हाँ सही बात है, ये यूट्यूब क्रिएटर की गलती नहीं है ये तो, या फिर जो यूट्यूब है वो इस बात को समझे कि विज्ञापनदाता से एड्स आप लेते हो, कोई यूट्यूब क्रिएटर नहीं लेता है। तो ये तो उनकी समझ है, जो उन्होंने रूल बताए हैं, जो पॉलिसी उन्होंने बताए हैं, जो यूट्यूब खुद बोलता है। मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि आप ये कहां से चेक कर सकते हो, वो भी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो एक कारण तो उन्होंने ये बताया। दूसरा कारण ये बताया, कई बार क्या होता है कि इनवैलिड क्लिक होती है आपकी वीडियो के ऊपर, यानी इनवैलिड ट्रैफिक आपकी वीडियो पे आता है, और जब इनवैलिड ट्रैफिक आपकी वीडियो पे आता है, जो अर्निंग उस इनवैलिड क्लिक से आपकी हुई है वो भी हम काट लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, वो चेक करते हैं यूट्यूब वाले आपके आईपी एड्रेस थे। हो सकता है कि शायद आप अपने परिवार के सदस्य या अपने फ्रेंड्स को बार बार ये कहते होंगे कि यूट्यूब के वीडियो है वो या फिर मेरा चैनल है वो देखा करो, तो वो लगातार देखते हैं, एड्स आती रहती हैं, तो एक वो इनवैलिड क्लिक मानी जाती हैं। तो आप अपनी वीडियो पर इनवैलिड क्लिक अगर करवाते हो तो आपकी जो अर्निंग है वो काट ली जाती है। ये अब यहाँ यूट्यूब एक बात और भी बोलता है कि मान लीजिए कोई व्यूअर या विजिटर आपकी वीडियो पर आया और वो केवल एड्स देखा और एड्स को भी उसने स्किप कर दिया और कुछ सेकंड के बाद आपकी वीडियो से वो चला गया, यानी आपकी वीडियो उसने 2-4 मिनट की नहीं देखी या फिर आपकी वीडियो कुछ सेकंड की उन्होंने देखी, तो वो भी अर्निंग है आपकी काट ली जाती है। क्योंकि हालांकि आपकी वीडियो पे एड्स तो शो हो गई, लेकिन वो विजिटर है वो इनवैलिड है, क्योंकि वो केवल यहाँ हो सकता है कि इनवैलिड ट्रैफिक से वो आया हो। तो यूट्यूब ये भी बोलता है कि अगर मान लीजिए कोई विजिटर आके केवल एड्स देखता है, एड्स को भी स्किप करता है और कुछ चंद सेकंड में आपकी वीडियो छोड़कर चला जाता है, तो वो भी अर्निंग आपको नहीं दी जाती है। तो यूट्यूब ऐसा बोलता है।
देखिए फ्रेंड्स, एक कई बार क्या होता है कि हमारे काफी सारे जो क्रिएटर होते हैं उनकी ये शिकायत है कि सर हमारे YouTube channel में अर्निंग शो कर रहा है लेकिन हमारे एडसेंस में अर्निंग है वो शो नहीं कर रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसकी एक ही कमी हो सकती है कि या तो आपका जो एडसेंस है उसका एड्रेस वेरीफाई नहीं होगा या एड्रेस पिन है वो वेरीफाई नहीं होगा। अगर आपका एडसेंस का एड्रेस वेरिफिकेशन नहीं हुआ है तो आपकी YouTube की जो अर्निंग है वो एडसेंस अकाउंट में नहीं जाएगी। अगर आपके साथ भी ऐसी समस्या है तो आप पहले अपने एडसेंस का पिन वेरिफिकेशन करवाइएगा, उसके बाद ही आपकी जो अर्निंग है YouTube की अपने एडसेंस में आएगी। अब देखिए फ्रेंड्स, एक बात और आपको मैं यहाँ बताऊंगा, हमारे YouTube account में जो एस्टिमेटेड जो अर्निंग है वही अर्निंग हमारे एडसेंस में शो करता है। आप देखोगे कि एडसेंस में भी एस्टिमेटेड जो अर्निंग है वो शो करता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमारी YouTube की जो एस्टिमेटेड जो अर्निंग है वो एडसेंस में शो नहीं करता है, कुछ डॉलर कम हमें शो करता है। तो YouTube का यहाँ पर ये कहना है, देखिए दो तरह की वो अर्निंग बताते हैं, एक तो होता है एस्टिमेटेड अर्निंग, एक होता है फाइनलाइजेशन अर्निंग, ठीक है, यानी फाइनल अर्निंग। एस्टिमेटेड अर्निंग वो होती है जो मतलब आपकी वीडियो पे ट्रैफिक आया और उन ट्रैफिक से जो आपको अर्निंग आई, ठीक है। अब YouTube यहाँ ये कहता है कि जो इनवैलिड क्लिक है वो भी हमारे द्वारा काट ली जाती है, ठीक है। किसी विज्ञापनदाता ने पैसे नहीं दिए हमें तो वो अर्निंग भी आपकी काट ली जाती है। कोई इनवैलिड क्लिक आकर के आपका वीडियो पूरा नहीं देखा, केवल एड्स देख के चला गया, तो वो अर्निंग भी काट ली जाती है। तो हम क्या करते हैं, जब आपकी पेमेंट को फाइनल करते हैं, आपकी अर्निंग को फाइनल करते हैं, जो एस्टिमेटेड जो अर्निंग होती है उसको फाइनल करके ही हम आपके एडसेंस में ही ट्रांसफर करते हैं। यानी उसमें जो भी इनवैलिड क्लिक्स हैं और जो विज्ञापनदाता पैसे नहीं दिए वो भी सब कुछ काट पीट कर ही हम आपके एडसेंस में ट्रांसफर करते हैं। अब कई क्रिएटर की ये शिकायत होती है कि सर हमारी जो अर्निंग है यूट्यूब से एडसेंस में आ गई, लेकिन जब एडसेंस से ट्रांसफर होके हमारे बैंक अकाउंट में आई तो वहां पर हमारी अर्निंग कट गई। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं एक बात यहाँ बताऊंगा कि जब करेंसी कन्वर्ट होती है, चेंज होती है, तो वहां पर कुछ हमें टैक्स देना पड़ता है, ठीक है। चाहे तो वो करेंसी चेंज का टैक्स मान लो या फिर अदर कंट्री का ट्रांजेक्शन आप मान लो, ठीक है। तो इस कारण से फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए यहाँ 100 रुपये आपके एडसेंस में थे पहले, मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ, 100 रुपये थे और वो 100 रुपये आपके अकाउंट में नहीं आए, उसकी बजाय केवल आपके 90 रुपये अकाउंट में, तो इसका मतलब ये है कि 10 रुपये आपके टैक्स के कट के, ये मानो जो राजस्व जो कर होता है, जो भी इनकी पॉलिसी रूल्स होता है, वो काट पीट कर हमारे बैंक में आता है। तो ये तो कोई खास बात नहीं है, क्योंकि करेंसी कन्वर्ट होती है तो ऐसे टैक्स हमें पे करने पड़ते हैं। यहाँ एक बात और आपको बता दूं, देखिए फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि काफी सारे यूट्यूब क्रिएटर के साथ ऐसा होता है कि सर हमारी जो अर्निंग थी वो पिछले महीने की अर्निंग की बात करें तो $10 थी, लेकिन 2 दिन बाद में हमने देखा तो वो डॉलर केवल 5 बचे। तो ये यहाँ पर कुछ थोड़ी चीटिंग हो सकती है। तो ऐसी चीटिंग होने पर अपन क्या कर सकते हैं, देखिए आपने कि कोई इनवैलिड क्लिक आपका नहीं हुआ, कोई इनसोर्स ट्रैफिक आपकी वीडियो पे नहीं आया, लेकिन फिर भी आपकी अर्निंग कट गई, तब हम क्या कर सकते हैं? तो भैया यहाँ पर एडसेंस या फिर यूट्यूब साफ साफ बोलता है कि जिस तरह से हम हमारे वीडियो पर कोई कॉपीराइट आ जाता है या फिर कोई कॉपीराइट क्लेम आ जाता है तो अपन अपील करते हैं, जो भी हमारे YouTube से संबंधित आती है तो एक अपील फॉर्म होता है, वो फॉर्म अपन फिल करते हैं। तो क्या ऐसी परिस्थिति में कि YouTube ने हमारी जो अर्निंग है वो काट ली और उनको हम अपील कर सकते हैं? तो नहीं भैया, यहाँ पर YouTube साफ साफ मना करता है कि आप अर्निंग से संबंधित कोई भी अपील है YouTube को नहीं कर सकते या फिर एडसेंस को आप नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी टीम बिल्कुल प्रशिक्षित है, बिल्कुल ध्यानपूर्वक आराम से पूरा एनालाइज करती है, उसके बाद ही फाइनल जो अर्निंग है वो आपके ट्रांसफर या आपके एडसेंस अकाउंट में ट्रांसफर की जाती है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आप अपील नहीं कर सकते। अब देखिए फ्रेंड्स, ये तो वो सोर्स थे जो YouTube बोलता है कि आपकी इनवैलिड क्लिक से जो अर्निंग है वो कटी है। अब मैं आपको बताता हूं मेरा एक्सपीरियंस कि हम कहां गलती करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप एक नए यूट्यूब क्रिएटर हो तो शुरुआत में आपके साथ ये शिकायत रहती है, ठीक है, क्योंकि या तो आप यूट्यूब पर नए हो या फिर आपको पूरी जो यूट्यूब की सेटिंग है, एनालाइज अर्निंग वाला, वो उसके बारे में पता नहीं है, ठीक है। ये हमारा एक जो माइंडली साइंटिफिक रीजन हो गया कि यार हमारी अर्निंग है वो काट ली, क्योंकि हम ये देखते हैं कई बार हमारी जो अपन YT studio में जाते हैं या अपने यूट्यूब अकाउंट में अपन लॉगिन होते हैं तो वहां पर देखते हैं कि आज की अर्निंग ये है, 2 दिन बाद में देखेंगे तो वो अर्निंग हमें कम मिलेगी। लेकिन फ्रेंड्स वहां पर केवल और केवल आप 28 दिन की अर्निंग है वो देख रहे हो। जब आप रेवेन्यू रिपोर्ट के अंदर जाओगे तो वहां पर आप अपनी अर्निंग है वो लाइफ टाइम करके आप देखिएगा, जिस महीने में आपने जो भी इनकम की है, जो भी अर्निंग की है, वो आपको वहां पूरी दिख जाएगी। अब देखिए, इसे एक एग्जांपल के द्वारा आपको मैं बताता हूं कि YouTube क्या करता है कि YouTube की जो अर्निंग है वो हर महीने की 11 या 12 तारीख को एडसेंस में ट्रांसफर हो जाती है। पहले ये तारीख 11 हुआ करती थी, आजकल ये 12 हो गई है। तो यानी 12 तारीख के बाद हमारी YouTube की अर्निंग हमारे एडसेंस अकाउंट में ट्रांसफर हो जाती है। इसके बाद हर महीने की 21 तारीख के बाद हमारी जो अर्निंग है वो एडसेंस से हमारे बैंक अकाउंट में आ जाती है। अब यहाँ एक बात और समझिए आप कि एडसेंस या फिर जो YouTube है वो आपकी जो अर्निंग काउंट करता है वो हर महीने की 1 तारीख से लेकर 30 तारीख तक करता है, ठीक है। मान लीजिए आपने किसी महीने में $10 आपने कमाई, फॉर एग्जांपल लास्ट महीना ही अपन ले लेते हैं कि पिछले महीने में आपने $10 कमाई और आज तारीख हो गई 16, दूसरे महीने की 16 तारीख हो गई, पूरा एक महीना बीत गया, अब दूसरे महीने की 16 तारीख हो गई और 1 तारीख से लेकर 16 तारीख तक हमने जो अर्निंग की थी वो की थी फॉर एग्जाम्पल $5, ठीक है। अब टोटल हमारी अर्निंग कितनी हो गई आपके हिसाब से? आपका हिसाब ये बोल रहा है कि हमारी जो टोटल अर्निंग 100 होनी चाहिए थी वो $15 होनी चाहिए, लेकिन फ्रेंड्स ऐसा नहीं है। आपकी जो इस महीने की टोटल अर्निंग है वो केवल $5 ही है, न कि $15, क्योंकि जो $10 है वो पिछले महीने की आपके यहाँ शो कर रहा था। देखिए कई बार टेक्निकल इश्यू हो जाते हैं, हो सकता है कि आप भी शायद अपने चैनल पे देख रहे होंगे एनालाइज के अंतर्गत कि सर कल तो हमारे अकाउंट में $15 थी फॉर एग्जाम्पल, आज वो 14 हो गई, फिर वो 13 हो गई, फिर वो 10 हो गई, फिर वो 6 हो गई। ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए फ्रेंड्स, या तो इसमें आपसे थोड़ी सी एक गलती हो रही है क्योंकि उस महीने में आपने केवल $5 ही कमाई, बाकी $10 तो आपके पहले की हैं।
इस बात को आप समझने की कोशिश करें कि वो $10 आपकी पहले की हैं, इस महीने की $5 है और आप जो टोटल $15 देख रहे हो तो धीरे धीरे एक समय ऐसा आएगा जिस महीने की आपकी अर्निंग हुई वहां पर आके वो रुक जाएगा। यानी इस महीने में आपकी $5 आई है तो 5 तक वो रहेगा। लेकिन कई मेरे जो फ्रेंड्स हैं जो क्रिएटर है उनके साथ ऐसा होगी, सर हमारी तो पूरी $20 थी, $20 की डॉलर ही खत्म हो गई, पूरी कट गई, जीरो हो गई। तो फिर ऐसा क्यों होता है? देखिए फ्रेंड्स, ये हो सकता है कि ये विशेष परिस्थितियों में होता है कि मान लीजिए आपने अपने जो वीडियो पे या फिर अपने चैनल पर आपने इनवैलिड क्लिक कराया होगा। अगर इनवैलिड क्लिक आपने करवाया है तो ये अर्निंग कटनी ही है। कई बार क्या होता है कि मान लीजिए पिछले महीने की जो अर्निंग है 11 तारीख को आपके YouTube से एडसेंस अकाउंट में ट्रांसफर हो गई और उस समय YouTube को पकड़ में नहीं आया आपकी इनवैलिड क्लिक। ठीक है, इस बात को आप समझे कि पिछले महीने की अर्निंग में आपकी इनवैलिड क्लिक है वो YouTube के पकड़ में नहीं आया और वो अब आ गई है, तो वो पिछले महीने की अर्निंग है जो भी इनवैलिड क्लिक से आपको हुई है वो इस महीने की अर्निंग से वो काट लेंगे। तो इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। और वैसे YouTube है फ्रेंड्स किसी प्रकार की कोई अर्निंग है वो नहीं काटता है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दूंगा जहां पर आप पूरा पता लगा सकते हो कि YouTube के कौन कौन से रूल्स हैं, कौन कौन पॉलिसी है, जिस नियमों के अनुसार YouTube है हमारी वो अर्निंग काटता है। वो नियमों के आधार पर तो वो काटेगा ही काटेगा। यहाँ पर कोई YouTube गलत नहीं है, मैं कहता हूं यहाँ पर YouTube गलत नहीं है, क्योंकि कुछ रूल्स हैं वो हमें फॉलो करने पड़ेंगे। अगर उनसे विपरीत अपन जाएंगे जो भी हर्जाना है वो हमें भुगतना ही पड़ेगा। बाकी अगर ऐसी आपके साथ समस्या हो रही है कि आपकी वास्तव में अर्निंग कट रही है तो आप YouTube को मेल करो और अगर मेल में वो कोई रिस्पॉन्स देते हैं तो अच्छी बात है, तो वरना तो भैया आप कुछ नहीं कर सकते और न मैं आपकी कोई हेल्प कर सकता, क्योंकि ये तो सारे रूल्स YouTube के हैं या फिर गूगल या फिर एडसेंस के, उन्हें हमें फॉलो करना पड़ेगा। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि अर्निंग से कट से संबंधित अपन किसी प्रकार की जो अपील है वो नहीं कर सकते। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी प्रकार की वीडियो समय समय पर मिलते रहेंगे। इसके अलावा आपके दिमाग में कोई भी क्वेश्चन चल रहा है तो कमेंट कीजिएगा आप वीडियो के नीचे, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। Thank you, धन्यवाद।